यार अगर ये पाँच छह दिन अगर आपने अच्छे से अपने आप को होल्ड कर लिया ना, दोबारा एक साल लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस टाइम पे सारे बच्चे कहीं ना कहीं डरे सहमे, जिस जो टॉपर भी होता है ना उसके अंदर भी हेजिटेशन आता है यार, ऐसे हार्मोन्स उसके भी होते हैं कि भाई उसको भी थोड़ा हेजिटेशन होगा, डर लगेगा, टॉप करेगा।
और टॉपर को तो पता नहीं होता कि वो टॉप करेगा।
हाँ। तारीख, दो तारीख के बाद कोई नया टॉपिक मत पढ़ना, बस अपने पुरानी चीजें रिवाइज करते जाना और अपने आप को ज्यादा लोगों से इंटरेक्ट मत करना।
यही चैलेंज है।
कई लोग ना स्ट्रेस देते हैं, मैं तो अपने एग्जाम से तीन चार दिन पहले नॉर्मली कनेक्ट करना बंद कर देता था। जो पॉजिटिव है, जो आपको दे सकता है उनसे आप बात करिए, लेकिन जबरदस्ती उसका इतना हो गया, उसके मार्क्स इतने आ गए, मैटर नहीं करता भाई, ठीक है। मेन फाइनल तुम्हारे जेईई मेंस में क्या आ रहा है वो मैटर करता है, उससे पहले अपना टेम्परामेंट खराब नहीं करना है।
कंपैरिजन से स्ट्रेस आता है।
हाँ आता है सर, सभी के साथ आता है, सारे ह्यूमन बीइंग है, और क्योंकि आप सभी लोगों को उसमें बैठना है।
बिल्कुल।
कोई बोल देगा यार मेरा तो सारा तैयार हो गया, मेरे तो एआईटीएस में इतने अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, आप फालतू में डिमोटिवेट हो जाओगे, आपकी दो साल की मेहनत हो सकता है बर्बाद हो जाए। तो आप कहीं से भी नेगेटिव एनर्जी एब्जॉर्ब मत करिएगा, आप बस अपने क्विक रिविजन करते रहिएगा, फॉर्मूले को रिवाइज करते रहिएगा और अपने आप को बोलना होगा कि भाई अच्छा ही जाएगा, जो भी होगा अच्छा ही जाएगा। अगर आप बोलेंगे तभी वैसा होता भी है, ठीक है। मैनिफेस्ट करना पड़ेगा बेटा कुछ। यार देखो, जिसके साथ अच्छा होना होता है ना वो समय के साथ होता ही है, ठीक है। आज आपके साथ बुरा हो रहा है इसका मतलब ये नहीं है कि आपका कल अच्छा नहीं है, ठीक है। आपके प्रयास अच्छे होने चाहिए, आपकी मेहनत अच्छी होनी चाहिए, बस उस पर करते रहो बेटा। कल किसी ने नहीं देखा भाई, कल किसी ने नहीं देखा, बस आप मेहनत करिए और अपने आप को ये ये अंदर फीलिंग नहीं आनी चाहिए कि मैंने काम चोरी कर ली थी आज, ठीक है। ये अभी भी आपके पास टाइम है भाई, ये सारे दिन आप अच्छे से यूटिलाइज करिए और फिर बस एग्जाम देके आके छोड़ दीजिए। अब उसके बाद आप कुछ कर नहीं सकते ना, ठीक है। अब यही आपके हाथ में है और कुछ नहीं है। और भाई अगर तुम खुद अपने आप को मोटिवेटेड नहीं रखोगे तो कोई और नहीं रख सकता, दूसरा तो डिमोटिवेट ही करेगा, <laughs> सीरियसली बता रहा हूँ, ठीक है।
हम्म।
अपने आप को थोड़ा सा मैनिफेस्ट करो चीजें और थोड़ा सा अपने आप को बोलो कि यार यस मैंने पूरे दो साल मेहनत करी है, वो बर्बाद नहीं जाने दूंगा, अभी भी मेहनत करते रहना, एग्जाम तक करना है। और ये पेपर जरूरी नहीं है कि आपकी लाइफ डिसाइड करेगा, मैंने आपको क्लास में ही बोला था, अगर आपके दिमाग में ये बात है कि ये पेपर मेरे आने वाले साठ सत्तर साल डिसाइड करेगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपका हो सकता है इनिशियल फेज थोड़ा सा इंपैक्ट हो जाए, आप इनिशियल कंपनी आपकी क्या होने वाली थी वो इंपैक्ट हो जाए, लेकिन अगर आपके अंदर जुनून है तो आप फाइनली वो चीज पा ही लोगे, ठीक है। तो इतना ज्यादा लोड नहीं लेना कि ये करियर डिसाइडिंग है, नहीं, आपका सिर्फ कॉलेज डिसाइडिंग है, करियर आप ही डिसाइड करेंगे बाद में।